नमस्कार, आप देख रहे हैं Samiksha News Network. इस समय मैं बता दूं कि आज के दिन जो कि 2 अक्टूबर है, यानी कि गांधी जयंती, जिसमें साफ तौर पर तमाम जो पार्टीज़ हैं, यानी कि कांग्रेस की बात करूं, नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करूं, उन्होंने आज श्रद्धांजलि अर्पित की है महात्मा गांधी जी को। और इसी दौरान जो मैं बता दूं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने एक मैसेज फ्लैश किया था कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जो हैं वो शेरे कश्मीर भवन जम्मू पहुंचेंगे और जम्मू पहुंचकर वो महात्मा गांधी जी को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। Media एक चौथा स्तंभ है जिसको फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है, मगर इसके दौरान नेशनल कॉन्फ्रेंस शेरे कश्मीर भवन के दफ्तर जम्मू में आज क्या कुछ देखने को मिला, जब Media कर्मी वहां पे पहुंचते हैं और Media कर्मियों को वहां Office से बाहर निकलने को साफ तौर पर कहा जाता है। रतनलाल गुप्ता, साथ ही साथ आप तस्वीरें भी देख रहे हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस की कि किस तरीके से वहां पे Media कर्मी जो है नाराज़ होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि काफ़ी 11 बजे का समय दिया था कि एक श्रद्धांजलि अर्पित की जाएगी डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला द्वारा महात्मा गांधी जी को और Media ब्रीफिंग की जाएगी, मगर अभी तक Media ब्रीफिंग भी नहीं की गई है। और कहीं ना कहीं जो Media कर्मियों को रतनलाल गुप्ता जो कि प्रोविजनल प्रेसिडेंट है नेशनल कॉन्फ्रेंस के, उनके द्वारा दफ्तर से बाहर जाने को कहा जा रहा है। आप तस्वीरों में साथ ही साथ देख रहे हैं, जब अपना काम होता है तो Media कर्मियों को वहां पर बुलाया जाता है, कवरेज करवाई जाती है और वही Media कर्मी जो है मेहनत कर कर उनकी कवरेज करता है और प्रशासन तक, जम्मू कश्मीर प्रशासन हो या केंद्र सरकार हो, वहां तक आवाज़ उठाता है। मगर कहीं ना कहीं यह भी बता दूं कि वहां पे जो Media कर्मी मौजूद थे, हम भी वहां पर मौजूद थे, मगर जब वहां पर बाइट करने की बात की गई, ब्रीफिंग, Media ब्रीफिंग करने की बात की गई, तो उसमें साफ तौर पर कहा गया कि Media कर्मियों को बाहर निकाल दीजिए Office से। ये साफ तौर पर तस्वीरें आप साथ ही साथ देख रहे हैं और कुछ Media कर्मी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ऐसा क्यों होता है जब Media कर्मियों को समय दिया जाता है, उनको मैसेज फ्लैश किया जाता है कि इतने बजे ब्रीफिंग होनी है, इतने बजे Media कर्मी को बुलाया जाएगा, आप आइएगा, आपको doctor Farooq Abdullah Media briefing करेंगे, तो उसके दौरान फिर अचानक से प्लान सारे चेंज हो जाते हैं और Media कर्मियों को धक्के देकर Office से बाहर निकलने को कहा जाता है। इस समय हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं वरुण शर्मा जी, the publish से हैं और काफ़ी पत्रकारिता करते रहते हैं। आ, आज आकर आज इनको भी वहाँ पर न्योता मिला था 11 बजे की श्रद्धांजलि होगी, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला द्वारा महात्मा गांधी जी को श्रद्धांजलि दी जाएगी। और ये वहाँ पर तस्वीरों में आपने देखा कि किस तरीके से इनके साथ भी बहसबाजी की गई और इनको भी कहा कि Office से बाहर चले जाएं। वरुण जी, कैसे देखते हैं इस मामले को कि डेमोक्रेसी का फोर्थ पिलर कहा जाता है Media को, और कहीं ना कहीं Media कर्मी वही है जो हर एक की आवाज़ को बुलंद करता हुआ नजर आता है। विपक्षी दल की बात करें, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, उन्होंने आज श्रद्धांजलि समारोह रखा था जिसमें डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने शिरकत की। क्या लगता है आपको कि किस तरीके का माहौल जो है डॉक्टर रतनलाल गुप्ता जो कि प्रोविजनल प्रेसिडेंट है उन्होंने वहाँ पे बनाया और मीडिया कर्मियों को दफ्तर से बाहर जाने को कहा।
देखिए, अगर उस नेता की अगर मैं बात करूँ तो बहुत कम लोग उस नेता को जानते हैं। उनको चापलूसी करने की आदत है कश्मीरी नेताओं की। नेशनल कॉन्फ्रेंस के जितने भी अपने नेता देखे होंगे, चापलूसी कर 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 जो हैं वो यहाँ तक पहुँचे हैं। प्रोविजनल प्रेसिडेंट कैसे बने हैं वो भी हम सब जानते हैं, बताने की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन महात्मा गांधी जी को आप श्रद्धांजलि देने के लिए पहुँचते हैं। आप सोचिए कि महात्मा गांधी कौन है, जिन्होंने कभी हिंसा का समर्थन नहीं किया। आपने हिंसा कर दी। आप क्या आदर्श मानते होंगे महात्मा गांधी जी को कि आप मीडिया को धक्के मार रहे हैं। आप आपने मीडिया आपके घर खाना खाने नहीं आई थी, आपने मीडिया को इनविटेशन भेजा था कि आइए हमारे इस प्रोग्राम को कवर कीजिए।
बिल्कुल।
हम अपना समय बर्बाद कर कर जो है वो वहाँ पर गए और वहाँ पर हमने कवर करने का प्रयास किया। हमने एक बाइट लेने की कोशिश की डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की, वो आज के दिन पर क्या कहना चाहते हैं। मीडिया को बाहर निकाला। रतन लाल जी हैं, उन्होंने किस तरह से सिर्फ मेरे को ही नहीं बल्कि सारी मीडिया को एक एक करके जो है वो धक्का मार के बाहर निकाला है।
बिल्कुल।
सभी ने शूज़ अपने उतारे हुए थे क्योंकि अंदर जाना था। तो भाई अब शूज़ तो पहने दो किसी को, अगर आप धक्का मारा, अगर हम आपके घर पर आए हैं, आप आपको इज्जत करना नहीं आती, अगर आपके घर पर कोई आया है आप उस व्यक्ति की इज्जत नहीं कर सकते। स्पेशली अगर मीडिया की बात की जाए, फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी उसे माना जाता है। हम आपकी आवाज़ जो है वो लोगों तक पहुंचाते हैं। आप, आपने प्रदर्शन करना होता है, आपने कोई भी प्रोग्राम करना होता है तो मीडिया हाईलाइट करती है आपके उस इशू को।
बिल्कुल।
लेकिन आज पता नहीं क्या हो गया, शायद डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की तबीयत ठीक नहीं थी और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि मीडिया को थोड़ा सा साइड कर लो, लेकिन चापलूसी कहते हैं ना कि मालिक
बिल्कुल। हम भी वहाँ पे थे, हमने ये सुना कि उन्होंने कहा कि मीडिया को थोड़ा सा साइड करो ताकि मैं बाहर निकल सकूँ।
थोड़ा सा बाहर निकाल, हाँ बाहर निकल सकूं। और रतन लाल जी को लगा कि पता नहीं अगर मैंने डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की बात मानी तो शायद मुझे और प्रमोशन मिल जाएगी, तो उन्होंने दिखावे के लिए जो है वो मीडिया को बाहर भेजा। और बेहद शर्मनाक वो तस्वीरें हैं जो रतन लाल जी ने आज वो हरकत की है ना, ये बिल्कुल भी बर्दाश्त करने के लायक नहीं। और आपने देखा कि मीडिया ने भी वहाँ पर स्टैंड लिया, मीडिया ने उनके पूरे बाइकाट कर लिया,
मीडिया ने बाइकआउट किया, पूरा बाइकआउट करिए, उसी समय मीडिया वहाँ से निकलते हुए।
मीडिया वहाँ से निकल गया। जितना कवर हुआ था हमने उतना ही कवर किया, ना ही वहाँ पर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की बाइट हुई, ना वहाँ पर किसी नेता की बाइट हुई। आपने देखा कि मीडिया ने जो है वो अपना स्टैंड रखा, मीडिया वहाँ पर खड़ी रही, लेकिन कवर किसी को नहीं किया और हम आराम से बाहर निकल गए। और हमने आज ये डिसाइड किया कि आज नेशनल कॉन्फ्रेंस का कोई भी प्रोग्राम जो है वो कवर नहीं किया जाए, क्योंकि इस तरह की हरकत जो है वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होनी चाहिए। और ये मांग करता हूँ नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला से कि ऐसे नेता के खिलाफ जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है वो आने वाले दिनों में भी जो है वो मीडिया उसको बाइकआउट कर दे पूरी तरह से।
तो जैसे कि तस्वीरें आपको दिखाई, यहाँ पर बाइकआउट भी किया गया आज मीडिया द्वारा डॉक्टर एनसी ऑफिस में किसी भी कवरेज को करने से, क्योंकि जब वो वारदात देखने को मिली, जब जो कि रतनलाल गुप्ता ने जब उस सब मीडिया कर्मियों को दफ्तर से धक्के मारकर बाहर निकालने की कोशिश की, तो उसमें कहीं ना कहीं मीडिया कर्मियों को भी काफ़ी ज़्यादा ठेस पहुंची है। और आज के दिन मीडिया उनको कवर नहीं कर रही, उनके कोई भी प्रोग्राम को और किसी भी नेता की वहाँ पर कोई भी बाइट नहीं हुई है। और आपने ये जो तस्वीरें आप साथ ही साथ वीडियो में देख रहे हैं कि किस तरीके से जो रतनलाल गुप्ता है जो मीडिया कर्मियों को दफ्तर से बाहर निकालते हुए नजर आए। कितना सही है और कितना गलत है ये, आप अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और पल पल की खबर और पल पल की अपडेट के लिए जुड़े रहिएगा Samiksha News Network के साथ। मेरे वीडियो जर्नलिस्ट और मुझे विनीत कारलू को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।